मैं Idgah कहानी पढ़ाने जा रही हूँ, तो मन लगाकर सुनिए। देखो, रमज़ान के पूरे तीस रोज़ों के बाद ईद आई। कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है आज का। सूर्य देखो कितना प्यारा, कितना शीतल है, मानो संसार को ईद की बधाई दे रहा हो। गांव में कितनी हलचल है। ईद का दिन है, गांव में बहुत खुशी है, सब बहुत आ, खुशी से उछल रहे हैं। गांव में हलचल मच गया है। Idgah जाने की तैयारियां हो रही हैं। किसी के कुर्ते का बटन टूट नहीं है, कोई पड़ोस के घर सुई धागा लेने दौड़ा जा रहा है, किसी के जूते कड़े हो गए हैं, उनमें तेल डालने के लिए तेली के घर भागे जा रहे हैं। जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे रहे हैं। Idgah से लौटते दोपहर हो जाएगी। तीन कोस का पैदल रास्ता, फिर सैकड़ों आदमियों से मिलना। दोपहर से पहले लौटना असंभव है। लड़के सबसे ज्यादा प्रश्न हैं। तो ईद क्या है, पूरे रमज़ान के पूरे तीस रोज़ों के बाद आती है और बच्चे बहुत खुश हैं। तो क्योंकि तीस रोज़ों के बाद आई है, सब जल्दी जल्दी क्या करते हैं, अपना काम निपटाते हैं और आ, क्या है, एक दूसरे को लोग बधाई दे रहे हैं। जिनके बटन नहीं है वे पड़ोसी के घर से सुई धागा लाते हैं, जिनके जूते क्या है चरमरा गए हैं उनमें तेल लगाते हैं और फिर गाय को भी जल्दी जल्दी भोजन खिलाते हैं, क्योंकि सानी पानी देते हैं, क्योंकि उन्हें लौटने में देरी हो जाएगी। फिर आगे सुनो, किसी ने ना रोज़ा रखा है, किसी ने एक दिन का रोज़ा रखा है, वह भी दोपहर तक, किसी ने वह भी नहीं, लेकिन Idgah जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज़ है। रोज़े बड़े बूढ़े के लिए, क्या रोज़ा बच्चे लोग थोड़ी रखते हैं, ये तो बड़े बूढ़ों के लिए है, उनके लिए तो ईद है। रोज ईद का नाम रटते थे, आज वह आ गई। तो रोज क्या है, उन लोग ईद का नाम रट रहे थे, वह आज आ गई। अब जल्दी पड़े हैं कि लोग Idgah क्यों नहीं चलते। इन्हें गृहस्थी की समस्याओं से क्या प्रयोजन, बच्चों को गृहस्थी की समस्याओं से क्या लेना देना, उन्हें क्या है, बस Idgah जाना है, वहाँ जाएंगे, मेले में जाएंगे, मस्ती करेंगे। उनकी जेबों में तो कुबेर का धन भरा हुआ है। कुबेर कौन है मालूम है? धनों के राजा हैं। तो उन्हें तो आज जो पैसा है ना, उन्हें ऐसा लग रहा था इस दुनिया में उनसे रिच मतलब बड़ा आदमी कोई है ही नहीं। छन छन करके बजा रहे थे, है कितना धन है। बार बार उन लोग क्या कर रहे थे, जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते थे, एक दो तीन चार करके गिनना शुरू कर दिया। तो मोहसिन महमूद के पास कुल बारह पैसे थे। तो महमूद के पास कितने पैसे थे? बारह पैसे थे।
मोहसिन के पास एक, दो, तीन, आठ, नौ, पंद्रह पैसे हैं। तो ये याद कर लेना, महमूद के पास बारह पैसे थे, मोहसिन के पास पंद्रह पैसे थे। इन्हीं अनगिनत पैसों से वे अनगिनत खिलौने खरीदेंगे, मिठाइयाँ खरीदेंगे, बिगुल बजाएँगे। बिगुल मालूम है ना, बाजा को कहते हैं। गेंद और न जाने क्या क्या तो अनगिनत चीजें खरीदने के सपने देखने लगते हैं। सबसे ज्यादा प्रश्न है हामिद। इन बच्चों में सबसे ज्यादा खुशी कौन है? सबसे ज्यादा खुश हामिद है। वह चार पाँच साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का है। तो इम्पोर्टेंट है ये कि हामिद कौन है, वह चार पाँच साल का गरीब सूरत वाला लड़का है जिसका पिता गत वर्ष हैजे की भेंट हो गया। तो पिछले साल क्या है, वो हैजे की भेंट हो गया था। फिर एक दिन माँ भी मर गई। उसके बाद एक दिन क्या होता है, माँ भी मर जाती है। अब हामिद जो है वह अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है। हमीद कहाँ सोता है? अपनी दादी के गोदी में सोता है। और उतना ही प्रश्न है, उसके माता पिता नहीं है, पर उसको आ, ये बिल्कुल भी नहीं पता, क्योंकि दादी उसे इतना प्यार करती थी और दादी उसे यही कहती थी, पापा मम्मी जो है उसके माता पिता कहाँ गए हैं, अब्बू अम्मी गए हैं, काम के लिए गए हुए हैं, बहुत दूर गए हैं, ठीक है। उसके अब्बा जान रुपए कमाने गए हैं, बहुत सी थैलियाँ लेकर आएँगे। पिताजी जो है बहुत सी थैलियाँ लेकर क्या है, घर आएँगे। अम्मी जान अल्लाह मियाँ के घर उसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें लाने गई है। और अम्मी जान भी क्या है, बहुत सारे ढेर सारी चीज़ें लाने कहाँ गई है, अल्लाह मियाँ के पास गई है। अब वो आएँगी, जब वो आएँगे तो वह दिल के अरमान निकाल लेगा। तो वह यही सोचता है, जब मेरे माता पिता लौटेंगे तो मैं अपने दिल के जो अरमान है, तरह तरह के खिलौने, तब मैं ले लूँगा, क्या अभी नहीं ना ही लूँ। तब देखूँगा कि महमूद, मोहसिन, नूरे और सम्मी, ये चारों जो हैं अंडरलाइन कर लेना, ये चारों उनके दोस्त हैं, कहाँ से उतने पैसे निकालेंगे। तब देखूंगा कि मेरे दोस्त जो हैं इन लोग अभी छन छन करके पैसा छनका रहे हैं ना जेब में, तब मैं देखूंगा कि इन लोग कहाँ से पैसे निकालेंगे। अभागिन अमीना, अमीना बहुत ही अपने आप को अभागिन समझती है। अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है। तो अमीना रो रही है क्योंकि आज ईद का दिन है, घर में कुछ भी नहीं है और उसका बेटा भी गुजर गया है, बहू भी नहीं है, तो इसलिए उसका मन बहुत उदास है। आज का, आज ईद का दिन और उसके घर में दाना तक नहीं। उसका दिल कचोट रहा है। गांव के बच्चे अपने अपने अब्बा के साथ जा रहे हैं। हामिद का अब्बा अमीना के सिवाय और कौन है, उसे कैसे अकेले मेले में जाने दें।
उस भीड़ भाड़ में बच्चा कहीं खो जाए तो क्या हो? अब देखो बाकी जो बच्चे जा रहे हैं उनके साथ माता पिता जा रहे हैं, छोटा सा बच्चा उसे अकेले कैसे भेजा जा सकता है? अगर रास्ते में भीड़ में खो गया तो वह घर कैसे वापस लौटेगा? तो क्या है, उसे बहुत चिंता हो रही थी और वह खुद नहीं जा सकती थी। नहीं, अमीना उसे नहीं जाने देगी। तब फिर सोचती है, नहीं, वह क्या है, हामिद को जाने नहीं देगी। तीन कोस चलेगा कैसा, इतना दूर वह चलेगा कैसा, नन्ही सी जान है, पैदल इतना दूर कैसे चलेगा? पैर में छाले पड़ जाएंगे, जूते भी तो नहीं है, बेचारे बालक के पास जूते भी नहीं है, इतना दूर पैदल वह चलेगा कैसे? कुल दो आने पैसे हैं उसके पास, मतलब अमीना के पास कुल कितने पैसे थे? दो आना, जिसमें से अमीना ने तीन पैसे हामिद को दे दिए। तो उसने क्या किया, तीन पैसे हामिद को दिए। अल्लाह ही बेड़ा पार लगावे। तो वह क्या है, भगवान के नाम पर छोड़ देती कि भगवान ही अब जो देखें करेंगे, भगवान जी करेंगे, अल्लाह के नाम पर छोड़ देते हैं। कहाँ, किसको? हामिद को, कि अब हामिद को की जो देखभाल है वह अल्लाह ही करेंगे। गांव में मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था। अब क्या है, गांव में मेला चलता है और हामिद बच्चों के साथ निकल पड़ता है। कभी सब के सब दौड़कर आगे निकल जाते, फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते। हामिद के पैरों में तो जैसे पर लग गए हैं, तो वो इतना तेज चल रहा है, बाकी दोस्तों को वह पीछे छोड़ दे रहा है, आगे जाता है फिर रुक जाता है, इतना तेज चलता है, मतलब उसमें काफ़ी स्फूर्ति आ गई है। वह कभी थक सकता है? भला वो कभी थक सकता है? नहीं, क्योंकि आज ईद के दिन वह तो बहुत भागे भागे जा रहा है, उसे बहुत खुशी हो रही है कि आज वह पहली बार मेला देखने जा रहा है। आशा करती हूँ आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। आगे मैं Part-2 में, पार्ट थ्री में पढ़ाऊँगी। धन्यवाद।